Hello guys, so welcome to the day three. So अब तक हमने डे टू कंप्लीट कर चुके हैं अपनी जावा कंप्लीट वेब सीरीज़ के अंदर। हमने 15 डेज़ के अंदर जावा को कंप्लीट करना है। सो, अगर आपने अभी तक डे वन और डे टू नहीं चेक किया है तो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, या फिर आप जाकर यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो DecodeIT के नेम से। तो आपने ये वाली प्लेलिस्ट चेक करनी है। इसके अंदर हमारे अब तक की डे वन डे टू हो चुके हैं और अपना रोड मैप है जो भी हमने करना है वो रोड मैप यहाँ पर अपने कैसे कैसे हम करने वाले हैं। तो आप जाकर इसको चेक कर सकते हो। और, और भी अदर्स प्रोजेक्ट्स पड़े हुए हैं चैनल पर जाके आप वो भी विजिट कर सकते हो। अगर आपको उसमें कोई इंटरेस्टेड है तो आप उनमें से जाके उनको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हो। सो आज अपने हम आज अपने डे थ्री पर है हमारा और डे टू हम कर चुके हैं अब तक। तो डे वन और डे टू में हमने क्या क्या किया है वो ज़रा मैं आपको बता देता हूँ आपको। सो हमने आ, हमारा डे वन में डे वन और डे टू में हमने क्या किया। डे वन में हमने क्या था basics of Java, histories and ये सब चीज़ें। डे टू पे हमने किया था वेरिएबल्स एंड डेटा टाइप्स। और आज डे थ्री है तो हम करने वाले हैं operators के बारे में, operators क्या होते हैं और उनसे रिलेटेड उनके ऑपरेशंस और Assignment Operators, ये सब चीज़ हम करने वाले हैं आज डे थ्री के अंदर। तो और हाँ, हमने लास्ट वीडियो के अंदर लास्ट डे टू के अंदर क्वेश्चंस भी दिए थे, तो आपने I think वो क्वेश्चंस कर लिए होंगे, बट I think आपको क्वेश्चन नहीं मिले होंगे, बट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते थे। ये क्वेश्चंस मैं आ, आज ऐड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में ही, और आप उनको तब कर सकते हो और उनको कमेंट में आंसर बता सकते हो। मैं भूल गया था इन क्वेश्चंस को ऐड करना डिस्क्रिप्शन में कल, तो मैं आज इनको ऐड कर दूंगा और आज वाली वीडियो के भी क्वेश्चंस ऐड कर दूंगा। तो आप इनके आंसर क्या कर सकते हो, कमेंट्स में आ, दे सकते हो, बट इनके आंसर सभी के आप I think कर चुके होंगे। बट अगर तभी भी किसी को डाउट है तो वो भी कमेंट कर सकता है, तो हम उनको भी सॉल्व करने वाले हैं। तो आज अपना डे थ्री, डे थ्री के अंदर हम करने वाले हैं operators के बारे में। Operators में क्या होता है <coughs> तो operators जनरली क्या चीज़ होती है, operators में हम करने वाले हैं कि Arithmetic Operators, ठीक है, relations operators, then logic operators and then Assignment Operators. तो ये मेनली काम क्या होता है इनका कि हमारे पास डेटा है, ठीक है, और अगर डेटा है और हमारे पास कोई ऑपरेटर नहीं है तो हम उस डेटा पे कोई भी चीज़ नहीं परफॉर्म कर सकते। लाइक हमारे पास टू है तो हम इसका टू को क्या करेंगे, कुछ नहीं कर सकते। या हमारे पास थ्री है तो इस थ्री का हम अकेले का कुछ नहीं कर सकते। थ्री एक वेरिएबल है, ये भी एक वेरिएबल है। जब तक कुछ ऑपरेटर हम यूज़ नहीं करेंगे ना इन दोनों के बीच में, तब तक हम कुछ परफॉर्म ही नहीं कर पाएंगे। मतलब हमें डेटा के ऊपर operators यूज़ ही करने पड़ेंगे, चाहे वो Arithmetic हो, चाहे वो हमारे आ, <coughs> रिलेशन ऑपरेटर हो या फिर हमारे लॉजिक ऑपरेटर हो या Assignment Operator हो, तो हमें operators यूज ही करने पड़ेंगे, वो भी डेटा के ऊपर। तो operator allow you to different things to do in a data, making your program more flexible and capable. These are the four main, four हमारे मेन क्या है operators हैं, arithmetic, relation, logic and assignment operators. तो हमने ये चार हमारे क्या है मेन operators हैं। Arithmetic Operators क्या होते हैं? Arithmetic आप नाम से ही समझ आ रहा होगा आपको कि Arithmetic क्या काम करता है। Arithmetic operator use to perform mathematical operators operations on a number. तो Arithmetic का मतलब है कि ये हम यूज करते हैं मैथमेटिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए नंबर्स पर। Java support the following operators, arithmetic operators. तो अगर हमें, हमें कोई भी मैथमेटिकल परफॉर्मेंस करना है डेटा के ऊपर, तो हमने क्या करना है उसको <coughs> सॉरी यार मेरे को थोड़ी तबीयत ख़राब है, कफ हो रखा है तो इसलिए थोड़ी वॉइस ऐसी आ रही होगी, <coughs> बट मेरे को वीडियो बनानी थी तो मैंने इसलिए सोचा आपका डे थ्री बेकार ना जाए और आपको वेट ना करना पड़े। तो Arithmetic Operators के अंदर हम addition, अगर हमें दो नंबर को ऐड करना है तो ठीक है, तो हम कैसे कर सकते हैं उसको, जैसे हमारे पास टू है और या थ्री है, ठीक है, हमें इनको ऐड करना है तो हम इसका क्या उनसे यूज़ कर सकते हैं, प्लस addition ऑपरेटर यूज़ कर सकते हैं। फिर एक होता है एक subtraction, एक multiplication, एक division और एक मॉड्यूल। तो इनके अलग-अलग operators हैं जिनको हम यूज़ करते हैं अलग-अलग चीज़ों के लिए। ये छोटा सा code है और मैं इनको अपने कंपाइल करके दिखा देता हूँ। ये डे थ्री है, डे टू पर हमने वेरिएबल्स किए थे तो इनके code चाहिए रहे। और एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, मैं यहाँ पर बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप ये मत समझना कि आपने बस ये चीज़ कवर करके आपको जावा आ जाएगी। तो आप जब तक इन चीज़ों को अलग तरीके से प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपको ये चीज़ समझ नहीं आएगी और आप अपना खुद का एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे। जैसे अपना डे टू था तो जितना मैंने बताया अगर आपने उतना ही किया होगा तो मुझे नहीं लगता कि आप उसको सीख पाओगे। आप अपना खुद का माइंड लगाओ, खुद का माइंड कैसे लगाओ कि जैसे मैंने यहाँ पर कुछ values ली थी तो उनको अलग-अलग तरीके से लेके देखो, क्या हम इंटीजर के वैल्यू के अंदर स्ट्रिंग यूज़ कर सकते हैं क्या, या वेरिएबल्स, अलग-अलग वेरिएबल्स का नेम लेके सेम वेरिएबल्स का नेम लो, तो उनको अलग-अलग तरीके से परफॉर्म करो, वो भी अपने माइंड के अकॉर्डिंग। मतलब कि आप अलग-अलग जब तरीके से परफॉर्म करोगे ना उनको, तो उससे क्या होगा कि आप उन चीज़ों को ज़्यादा समझ पाओगे। अब जैसे मैंने यहाँ पर इंटीजर लिया था तो आप इसको यहाँ पर स्ट्रिंग लेके चेक करो, फिर कुछ एरर आएगा तो उस एरर को देखो कि क्या एरर आ रहा है। तो वो एरर जब आप तक समझ आएँगे तब तक आप इन चीज़ों को तब अच्छे से समझ पाओगे। तो एरर भी आपको समझ आने चाहिए कि किस टाइप का एरर क्या है। तो ये डे टू पे आपने जो भी परफॉर्म किया होगा वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमने डे थ्री, तो डे थ्री पर हम बात करने वाले हैं आज।
तो अब देखो ये दो वेरिएबल्स लिए हैं, इनको हमने इनिशियलाइज करा दिया साथ में ही, जो मैंने कल बताया था इनिशियलाइजेशन, तो डिक्लेयर भी किया और इनिशियलाइज भी करा दिया। अब एक वेरिएबल लिया हमने सम, इस सम के अंदर क्या करने वाले हैं हम, इस सम के अंदर आई थिंक ये वाला क्वेश्चन लास्ट में भी था कल वाले क्वेश्चंस के अंदर, इन दो वैल्यू को सम करा के प्लस ऑपरेटर के साथ इसके अंदर क्या करा रहे हैं, इंसर्ट करा रहे हैं वैल्यू को, मतलब जो भी इन दोनों का सम आएगा वो किसके अंदर जाए, सम के अंदर। <coughs> ऐसे डिफरेंस के साथ है, ऐसे प्रोडक्ट के साथ है <coughs> और ऐसी रिमाइंडर के साथ है। तो हमने क्या करना है, ये ऑपरेशन परफॉर्म करके चेक करने हैं। तो हम कैसे करने वाले हैं अभी, अब इनको सी आउट के साथ कर सकते हैं। अब इस पे आप अलग-अलग एक्सपेरिमेंट क्या कर सकते हो वो मैं बताता हूँ। मैं सिंपल करके दिखा रहा हूँ ये ऑपरेटर के साथ, आप इसको क्या कर सकते हो, डॉट फोर लिए, ठीक है, और डॉट सेवन लिया। ये अब कौन सा हो गया, फ्लोट टाइप हो गया। अब फ्लोट टाइप को हम क्या करने वाले, डबल, फ्लोट नहीं डबल, ठीक है, और ये भी डबल हो गया हमारा। अभी नीचे देखो उसने एरर दे दिया, क्या अभी एरर क्या आई आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये चीज़ पता नहीं होगी ना तो फिर आप जावा सीख ही नहीं पाओगे, जावा के कोई भी लैंग्वेज होगा आप उसको सीख नहीं पाओगे। अभी एक एरर दे रहा है क्या, ये तो हमें देगा क्या डबल वैल्यू, बट हमने इनिशियलाइज क्या करा रहे हैं, हम एक इंटीजर में करा रहे हैं, जो कि हमने लास्ट वाले वीडियो के अंदर डे टू पर कवर किया था कि हम इसको अब जो क्या करेंगे, हमें इसको टाइप कास्टिंग करनी पड़ेगी इसके में हमें कैसे क्या करेंगे, हम इसको इंटीजर बना देंगे अब, ठीक है, और जो भी इनका सम आएगा वो क्या है, एक इंटीजर आए। तो अब देखो इसने कोई एरर हटा दिया कि इन दोनों का जो भी सम आएगा वो इंटीजर की तरीके से आया और वो इंटीजर इसमें हमने इनिशियलाइज, अ, सम के अंदर आ जाएगा वो। तो आप इसको अलग-अलग तरीके से एक्सपेरिमेंट करोगे ना जब आपको ये चीज़ समझ आएगी। अब यहाँ पर हमने फिर डबल लिया हुआ तो इन सबको मैं ऐसे करना पड़ेगा, बट अगर मैं भी इसको कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, और मैं बस सिस्टम डॉट आउट के साथ क्या करता हूँ, सम को प्रिंट कराता हूँ, एस आउट, ठीक है, और मैं कराता हूँ सम को प्रिंट। तो अभी हमारा सम आ जाएगा कितना, एक एग्जैक्ट वैल्यू आएगी इंटीजर में, 15 ही आया है। बट अगर मैं चाह रहा हूँ कि यार ये पॉइंट भी आए, ठीक है, तो मैंने को ये हटाना पड़ेगा यहाँ से, और इसको मुझे क्या बनाना पड़ेगा, डबल टाइप। अब क्या होगा, हमारा वैल्यू तो आएगी 15.9 आएगा, हमारा डेसिमल वैल्यू भी आएगी। तो ये अलग-अलग <coughs> अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे हमें इसमें। जब अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करेंगे ना हम, तब हमें चीज़ें और ज़्यादा समझ आएगी। और जब हम जो भी इसके एरर होंगे हम उनको चेक करेंगे कि ये एरर क्यों आ रहा है, तब और जल्दी चीज़ें आपको कवर होगी। अगर आप बस जितना मैं बता रहा हूँ उतना ही करोगे ना, तो मुझे नहीं लगता आप <coughs> इसको ज़्यादा कर पाओगे फिर, क्योंकि जितना मैंने बता दिया और आपने खुद का कुछ माइंड यूज़ नहीं किया उसके अंदर, तो फिर आप उतना तक ही कर पाओगे उसको यार। फिर आपको मुझे नहीं लगता कि आप कोई इसको सीख भी पाओगे ज़्यादा। अब जैसे मैंने इंटीजर थे, मैंने इसको डबल बनाया, अब आप इसको बना के देखो कैरेक्टर, तो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करो। यहाँ पर ये एरर दे रहा है क्या कि भाई हम कैरेक्टर नहीं आ सकते इंटीजर वैल्यू के अंदर, उसके लिए हमें डबल सिंगल कोट्स यूज़ करना पड़ता है, जैसे ये, ठीक है। तो ऐसे आप अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो, आप वो करके चेक करना है, तभी आपको चीज़ें समझ आएगी, जब आपके डाउट्स भी बनेंगे। और, और जब आप ये सब चीज़ें करोगे तब उसमें आपको प्रॉब्लम्स भी आएगी, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन करने के लिए फिर आप कमेंट में करोगे कि हमें ये, हमने ये वाला एक्सपेरिमेंट किया था और हमें इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो वो प्रॉब्लम जब आप पूछोगे तो हम नेक्स्ट टाइम उसको सॉल्व भी करेंगे। तो ये तो हमारे operators हैं, Arithmetic Operators, जिनमें हमने अलग-अलग तरीके से प्लस माइनस सब्ट्रैक्ट। अब इसमें एक चीज़ और देखो, ये है और ये, इसमें क्या डिफरेंस है, एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। इन दोनों में एक डिफरेंस होता है, ठीक है। अभी मैं इसको इंटीजर ही बना लेता हूँ और इसको भी इंटीजर ही बना देता हूँ और ये टेन टेन ही रख लेता हूँ वापस से, और फाइव। अब इसमें और इसमें डिफरेंस क्या होता है, एक होता है मोड, <clears throat> एक होता है डिवाइड करने के लिए। तो ये जो होता है हमारा ये वाला, ये बताता है हमारा डिवाइड करने के बाद कि कितने टाइम पे डिवाइड हुआ है। ये हमारा बताता है मोड, मतलब कि रिमाइंडर क्या आ रहा है, रिमाइंडर। ये हमारा एग्जैक्टली डिवाइड करता है। बट अगर हम मैथ में जैसे करते हैं कि अगर हमें टू किसी को डिवाइड करना है तो हम ये वाला सिंबल यूज़ करते हैं ऐसे करके। बट programming के अंदर इसका अलग वैल्यू होता है, इसका अलग मीनिंग होता है। इसका मतलब होता है रिमाइंडर, हमें रिमाइंडर चेक करना है। तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे इससे तो क्या आएगा, रिमाइंडर क्या आने वाला है, टू ही आने वाला है, क्योंकि इसको डिवाइड ही नहीं हो पाया है। और अगर हमने यहाँ थ्री लिखा, रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो आएगा। अगर हमने यहाँ फोर रखा, रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। तो ये अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करके देखो यार, तभी आपको चीज़ समझ आएगी यार। तो ये डिवाइड करता है, ये रिमाइंडर बताता है हमें। अगर हम इसकी वैल्यू को अगर हम आउटपुट कराएं तो आउटपुट में क्या आने वाला है, यहाँ पर हम करते हैं क्वार्ट्स को, तो ये हमें क्या देगा, टू देगा। एंड यहाँ पर भी प्लस लगा देते हैं। अगर आपको दो वैल्यू आउटपुट करानी तब हम इसके लिए यूज़ करते हैं ये। यहाँ पर रिमाइंडर, तो दोनों चीज़ आएगी। यहाँ पर हम कोमा लगा देते हैं ताकि हमें पता हो कि दोनों अलग अलग क्या है। एक में टू आएगा, एक में जीरो आएगा, क्योंकि वहाँ पर रिमाइंडर कितना बचने वाला है हमारा, एक में जीरो बचने वाला है, तो टू एंड जीरो। बट अगर मैं इस वैल्यू को कर देता हूँ फाइव से कम, फोर कर देता हूँ, ठीक है, अब क्या होगा, अब यहाँ पर डिवाइड करके कितना आने वाला है और रिमाइंडर कितना आने वाला है, अब वो चेक करो आप। तो आपको ये अलग अलग एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे। रिमाइंडर फोर आएगा और डिवाइड कितना आया, जीरो आया, क्योंकि डिवाइड ही नहीं हो पाएगा वो। फोर, अगर हम फोर को डिवाइड करें ऐसे, फोर डिवाइड बाय फाइव क्या हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। रिमाइंडर कितना, बस चार ही बचेगा रिमाइंडर। <clears throat> तो आप इसको अलग-अलग तरीके से ऐसे एक्सपेरिमेंट करके चेक करो यार इसको, तभी आपको जल्दी से समझ आएगी ये चीज़ें। तो ये तो अपना हो गया Arithmetic ऑपरेटर। <clears throat> और अब इसके बाद करते हैं हम क्या, रिलेशन ऑपरेटर। रिलेशन में क्या करते हैं हम, कंडीशन चेक करते हैं कि क्या कंपैरिजन कर रहे हैं वैल्यू को, कि भाई जैसे आपके साथ आपको पता होगा रिलेशन के अंदर होता क्या है कि आपके मार्क्स कम आ गए तो आपके रिलेशन वाले आपसे कंपेयर करते हैं कि हमारे बच्चे कितने, तो वही सेम चीज़ यहाँ पर भी है। ये रिलेशन बताएगा क्या, use to compare value and determine the relation between them. तो ये कंपेयर करता है एक वैल्यू को दूसरे से, फिर उसके बाद उसमें जो रिलेशन है, मतलब कौन सी बड़ी है, कौन सी छोटी है, कौन सी ग्रेटर है, कौन सी लेस देन, इन सब चीज़ों को चेक करते हैं। और फिर अगर ग्रेटर और लेस देन है, फिर हमने क्या करना है, वो उसको जो भी हमने परफॉर्मेंस किया उसके अंदर या जो भी ऑपरेशन लगाया वो हम चेक करते हैं इसके अंदर। लेस देन ग्रेटर देन ये सब चीज़ हम रिलेशन है, तो नाम भी उसका ऐसा रखा हुआ है रिलेशन ऑपरेटर, जो एग्जैक्टली रिलेशन में होता ही है हमारे साथ में, तो वो, वो यहाँ पर भी हो रहा है। तो चलो इस कोड को हम डिफाइन, इसको, इस कोड को हम चेक करते हैं। ये चीज़ मैं बहुत सिंपल बता रहा हूँ आपको, जो चीज़ सिंपल आपको लग रही है ना, जब आप उसको खुद करोगे ना तब आपको ये चीज़ समझ नहीं आएगी। अगर आप अभी साथ के साथ नए नए एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हैं और कमेंट में क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं ना मुझसे, तो समझो आप कुछ नहीं कर रहे यार। अभी क्वेश्चन करो, ट्राई करो, अलग-अलग तरीके से करो इसको यार। जैसे वेरिएबल्स के बारे में बताया था तो उसमें अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करो कि अगर वेरिएबल को हमने कुछ और डिफाइन करा है, आज डे, डे थ्री है, डे थ्री के अंदर हमने Arithmetic ऑपरेटर किए प्लस माइनस के, तो उसमें अलग-अलग चीज़ों को ऐड करके देखो कि क्या हम दो स्ट्रिंग को ऐड कर सकते हैं क्या, क्या एक वेरिएबल एक स्ट्रिंग को ऐड कर सकते हैं क्या, क्या एक वैल्यू और एक हमारे पास क्या है स्ट्रिंग है, जैसे एक हमारे पास टू है और एक हमारे पास क्या है एस है, क्या हम इनको ऐड कर पा रहे हैं क्या, ये एक हमारे पास एस एच एस है और एक हमारे पास टू है, या एक हमारे पास DecodeIT है और ये एक स्ट्रिंग होगी और एक हमारे पास क्या है वन हंड्रेड, क्या हम इनको ऐड कर पा रहे हैं? तो ये अलग अलग एक्सपेरिमेंट करोगे ना जब तक आप, तभी आपको चीज़ समझ आएगी। अगर नहीं कर रहे हो ना यार, तो भाई मैं तीन चार बार आपको ये चीज़ बता चुका हूँ कि एक्सपेरिमेंट करो, एक्सपेरिमेंट करो। तो एक्सपेरिमेंट करोगे ना तो आप चाहे दस दिन की वीडियो देख लो, चाहे एक, एक महीने का कोर्स ले लो, अगर आप एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे ना तो भी नहीं सीख पाओगे। जब मैंने सीखा था तो मैं भी अलग अलग चीज़ों का एक्सपेरिमेंट करता था कि यार इसमें अगर ये करें तो क्या होगा, ये करेंगे तो क्या होगा, मे बी तब चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होती है। तो चलो अभी हम चेक करते हैं अलग अलग operators को। मैंने इनको छोटे में बताया हुआ, आप इनको बड़े में पढ़ोगे ना तो भी कुछ अलग नहीं बताएंगे, उनको एग्जाम्पल ऐड कर देंगे, उनको कुछ और ऐड कर देंगे। बट मेन रीज़न ये है कि आपने अपना माइंड कितना यूज़ किया है, आप अपने माइंड को कितना एक्सपेरिमेंटल बना रहे हो। अगर आप जो मैं पढ़ा रहा हूँ बस उसी को पढ़ रहे हो तो भाई मेरे को नहीं लगता कि आप सीख पाओगे। फिर ऐसे एक्सपेरिमेंट करो अपनी चीज़ों पर। तीन दिन ही हुए, जब आप फिफ्टीन डे पर पहुँचोगे, अगर आपने एक्सपेरिमेंट नहीं किया ना तो आप फिफ्टीन डे तक भी जीरो ही रहने वाले हो फिर ऐसे तो। तो ये दो वैल्यू है हमारे पास, इनिशियलाइज किया इनको और ये फिर हमने चेक किया इक्वल्स टू ऑपरेटर होता है। बुलियन मैंने आपको बताया था बुलियन किस लिए यूज़ करते हैं, ट्रू या फॉल्स के लिए, कि या ट्रू है या वैल्यू फॉल्स है, जब ये, अ, वेरिएबल्स टाइप बता रहा था मैं। तो यहाँ पर हुआ क्या एग्जैक्टली, यहाँ पे मैं, मैं बताता हूँ, थोड़ा सा ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। एक हमने बुलियन टाइप वेरिएबल ले रखा है क्या मेमोरी के अंदर, इज इक्वल, इज इक्वल एक वेरिएबल ले रखा है, इसके अंदर क्या वैल्यू आनी है, तो ट्रू आनी है या फिर फॉल्स आने वाली है। और ये ट्रू फॉल्स कहाँ से आने वाली है, इस कंडीशन से आने वाली है। वो कैसे, ये चेक करेगा हमारा क्या, ये चेक करेगा कि, आ, क्या x, x के पास कितनी वैल्यू है, फाइव, यहाँ पर आ गया फाइव, ठीक है, और यहाँ पर आ गया टेन। तो इन दोनों को चेक करेगा किससे, ये डबल इक्वल्स टू है। यहाँ पर इसका मीनिंग अलग होता है और इसका मीनिंग अलग होता है। इसका मीनिंग होता है वैल्यू को असाइन करना और इसका मीनिंग होता है वैल्यू को कंपैरिजन कराना। तो इन दोनों का मीनिंग अलग अलग होता है। अगर हम कहीं पर ये यूज़ करें ना टू इक्वल्स टू थ्री, तो यहाँ पर हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं और यहाँ पर ये एक, आ, हमें एरर दे देगा, क्योंकि हम कंपेयर करने के लिए क्या करेंगे, हमें डबल इक्वल्स टू लगाना पड़ेगा। बट अगर हम कहीं पे वैल्यू असाइन करानी है तो हम ए इक्वल्स टू थ्री लिख देंगे और ये इसके पास चल जाएंगे। हम ऐसे भी नहीं कर सकते हैं A double equals to three value को असाइन करने के लिए। तो ये क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि हमें इनमें से करेक्ट कौन सा है वैल्यू को असाइन करने के लिए। तो ये है असाइन करने के लिए। तो यार एक्सपेरिमेंट करो भाई, मैं हर बार ये बोल रहा हूँ एक्सपेरिमेंट करो, एक्सपेरिमेंट करो नई चीज़ों पर। मे बी आप कुछ नई चीज़ लेके आओ जो कि मेरे को ना पता हो और कमेंट में ऐसा क्वेश्चन पूछो, फिर मैं उसको थोड़ा और ट्राई करूँ कि इसमें क्या चीज़ हो सकती है। तो आप अलग अलग क्वेश्चंस तो करो।
इज इक्वल्स टू क्या करेगा हमारा, ट्रू दिखा देगा। ट्रू क्यों दिखाएगा, क्योंकि x के पास फाइव है, ये x की वैल्यू यहाँ आ गई फाइव और ये y की वैल्यू होगी फाइव। तो ये इस दो लाइन का मीनिंग अलग है और इस लाइन का मीनिंग अलग है। ऐसे आई कुछ कि अगर हमने पहले तो इसको रखा हमने ऐसे, फिर आ, नहीं नहीं ऐसे नहीं, हाँ s इक्वल्स टू वाई है, ठीक है, इसका मीनिंग अलग है। और फिर हमने क्या किया हुआ, इज इक्वल्स टू एक क्या ले रखा है वेरिएबल्स, और उसके अंदर हमने क्या असाइन करा रखा है, जो यहाँ से वैल्यू आने वाली है, और वो आने वाली क्या है, ट्रू या फॉल्स, क्योंकि ये हमारा किस टाइप का है, बूलियन टाइप का है। तो यहाँ तो ट्रू आएगी या फॉल्स आएगी। अब इसको compare करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास फाइव है और यहाँ पर हमारे पास टेन है। क्या फाइव और टेन इक्वल है? नहीं है, वो प्रैक्टिकली पता है। तो यहाँ से हमें क्या आएगा रिटर्न करके, फॉल्स आएगा। और ये फॉल्स किसके पास चला जाना है, इज इक्वल्स टू के। अब अगर मैं इसी को यहाँ पर कर देता हूँ फाइव, तो तभी क्या बन जाना है, तभी बन जाना है ट्रू। मैं इसको यहाँ पर रन करके दिखाता हूँ इज इक्वल्स टू वाले को। तो अभी देखो, अभी हमें देगा ट्रू, क्योंकि फाइव इक्वल्स टू फाइव है, हाँ वो फाइव इक्वल्स टू फाइव है तो ट्रू आ गया। बट अगर मैं इसको यहाँ पर टेन कर देता हूँ तभी हमें क्या रिटर्न करने वाला है, फॉल्स रिटर्न करने वाला है, क्योंकि जो मैं अभी आपको बताया है कि फाइव इक्वल्स टू फाइव तो फाइव ट्रू है, but five equals to ten true नहीं है, वो फॉल्स है। तो यहाँ फॉल्स आएगा और वो फॉल्स किसके पास चला जाना है, यहाँ से बाद इसके पास। सेम है is equals to, is not equals to, एक होता है इक्वल्स टू साइन, ये डबल इक्वल्स टू, ये हम चेक करते हैं कि क्या दोनों इक्वल है, और एक होता है ये नॉट इक्वल्स टू, कहीं कहीं पर ये यूज करते हैं हम, आगे जाके चेक करोगे जब आपको पता लगेगा। नॉट इक्वल्स टू का मतलब है क्या ये इसका जस्ट अपोजिट है। इसको हम पूछ रहे हैं कि क्या फाइव के इक्वल नहीं है टेन, मतलब क्या फाइव टेन के इक्वल नहीं है, तो नहीं है, हमने वही तो चेक किया कि इसमें नहीं है, फाइव टेन के इक्वल नहीं है, तो इस वजह से क्या होगा, ये हमें वैल्यू करेगा ट्रू रिटर्न, क्योंकि ये इक्वल नहीं है। ये वाला ऑपरेटर ये बताएगा। अब एक आता है फिर उसके बाद हमारा ग्रेटर देन का। तो ये सब मैथमेटिक ऑपरेटर भी आपको लग रहे होंगे कुछ कुछ, क्योंकि बहुत सिंपल है और इसमें अलग अलग, ये नोट ऑपरेटर है, ये इक्वल्स टू ऑपरेटर है, ये ग्रेटर देन ऑपरेटर है। क्या अगर ग्रेटर देन है तो वो ट्रू कर देगा, अगर लेस देन है तो फॉल्स कर देगा। ये लेस देन और इक्वल्स टू के लिए, ये लेस देन इक्वल्स टू है, ये लेस देन लेस देन वाले। तो इन सभी को मैं एक बार यहाँ पर आ, ऐसे प्रिंट करा देता हूँ, कंट्रोल सी, तो मैंने इन सभी को यहाँ पर प्रिंट कराते हैं अभी, equals to, is not equals to, और फिर तीसरा है हमारा is greter than, is greter than, ये रहा नीचे वाला, is less than, less than, फिर है is greter than equals to, is greter than और इक्वल, और एक फिर लास्ट में हमारा is less than equals to, ठीक है। अब जब इसको रन करेंगे हम तो जो वैल्यू यहाँ पर है वही वैल्यू एग्जैक्ट आने वाली है, बट अगर मैं वैल्यू चेंज कर दूंगा ना फिर यहाँ पर डिफरेंट वैल्यू आने वाली है। मैं यहाँ पर कर देता हूँ टेन की जगह फाइव ही, तो अब इसकी जगह तो क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, इसकी जगह फॉल्स आ जाएगा, क्योंकि इसमें हम कह रहे हैं कि क्या एक्स फाइव के इक्वल नहीं है क्या, हाँ एक्स फाइव के इक्वल है क्योंकि दोनों वैल्यू सेम है। यहाँ पर पूछेगा कि क्या एक्स फाइव से बड़ा है, हम कहेंगे नहीं फाइव से बड़ा ही नहीं है, तो, तो ये भी ये क्या हो जाएगा, फॉल्स ही आएगा। क्या एक्स फाइव छोटा है, ये भी, ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। इन दोनों केस में लास्ट वाले में ट्रू हो जाएगा क्योंकि इक्वल्स टू ट्रू फॉल्स। इस वाले केस में क्या आया हमारा, इस वाले केस में हमारा क्या आया, फॉल्स फॉल्स जो मैंने बोला था, और इसमें आ गया हमारा क्या, ट्रू। और क्या लेस देन है क्या वो, तो लेस देन के लिए नहीं है क्योंकि एक्स लेस देन नहीं है फाइव से, इस केस में हमारा क्या है, फॉल्स आया, और इस केस में हमारा क्या है, ट्रू आया। तो इसने इस वाली वैल्यू को सभी को चेंज कर दिया इस बारी। तो ये हमारे होंगे कौन से ऑपरेटर है, लॉजिक ऑपरेटर नहीं, ये हमारे थे आ, रिलेशन ऑपरेटर, जो कि हमारे रिलेशन बता रहे हैं। ये पूरा कोड है और ये कोड भी आपको यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। और हाँ यार, मैं इन सभी जो भी अपना ये डेटा है ये वेबसाइट पर डालने वाला हूँ, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। मे बी जब आपके फोर फिफ्थ डेज हो जाएंगे तो पूरा डेटा आपको सबका मिल जाएगा एक साथ ही। मैं उसको भी अपलोड कर रहा हूँ, अभी तो वीडियोज़ अपलोड किए वहाँ पर साइट पर, सभी वीडियो एक जगह मिल जाएगी आपको। अभी इसके बाद आता है हमारा रिलेशन, हमने कर लिया। Logic operators, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आप खुद से एक्सपेरिमेंट करो, जब तक खुद से एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे तब तक आपको कोडिंग नहीं आएगी। तो एक्सपेरिमेंट करो, नई नई एक्सपेरिमेंट करके देखो कि क्या हम यहाँ पर पॉइंट वैल्यू लगा के देखें, ये पॉइंट फोर पॉइंट सिक्स क्या इन पे भी चल रहा है क्या। तो जब तक आप नई नई एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे तब तक आप नहीं सीख पाओगे इन सब चीज़ों को। Logic operators क्या होते हैं हमारे, ये यूज़ करते हैं perform logic operations on boolean value पर। मतलब बुलियन वैल्यू कौन सी होती है? जो ट्रू फॉल्स होती है, और उन पे हम और उन पे ही परफॉर्मेंस करना चाह रहे हैं। जैसे हमारे पास ये ट्रू फॉल्स वैल्यू आई है कि भाई इज इक्वल्स टू क्या आएगा, फॉल्स आ गया, ये आ गया हमारा ट्रू आ गया। अब इस पे ही हम अलग से परफॉर्मेंस कराना चाह रहे हैं क्या, कि अगर हमारे पास दो ट्रू हो, ट्रू एंड दूसरा भी ट्रू आ जाए तब क्या हो, या एक वैल्यू फॉल्स है एंड दूसरी वैल्यू क्या है, ट्रू है, तब क्या हो। तो अलग अलग परफॉर्मेंस करा रहे हैं हम ट्रू फॉल्स वैल्यू के ऊपर भी। अब पहले नंबर्स पे कराया, फिर नंबर्स पे greater than less than check किया, वो हमारे बुलियंस आए। अब हम इन बुलियंस के ऊपर अलग से परफॉर्मेंस कराना चाह रहे हैं। वो होते हैं हमारे क्या, उनको हम बोलते हैं आ, लो, ओप, वो लॉजिक ऑपरेशंस, Logical Operators. जैसे एंड होता है हमारे पास, ये रिटर्न करता है ट्रू वैल्यू जब दोनों operators हमारे ट्रू होने वाले, ये वाला एंड, ये ये तब हम यूज करते हैं जब हमारे पास क्या होगा, दोनों वैल्यू ट्रू हो, इसके इधर भी ट्रू हो और इसके इधर भी ट्रू हो। ये सबसे ज़्यादा यूज होता है हमारा ये वाला, ये दोनों, ये दोनों। और operators में क्या होता है, दोनों में से कोई एक भी ट्रू हो जाए, मतलब अगर हमने ये वाला ऑपरेटर यूज किया होगा यहाँ पे, या तो ये ट्रू हो जाए या ये, दोनों में से कोई भी एक ट्रू हो जाए तो, तो भी चल जाएगा। लास्ट है हमारा वैल्यू को रिवर्स करना, मतलब जो भी वैल्यू आ रही है उसका हम क्या कर देगा, ट्रू वैल्यू आ रही है तो उसको फॉल्स कर देगा, फॉल्स आ रही है तो उसको ट्रू कर देगा। ये हमारा लास्ट वाले ऑपरेटर काम होता, लॉजिक का, Logical ऑपरेटर काम है। तो ये तीन operators है जो कि इनमें सबसे ज़्यादा ये दोनों ज़्यादा सबसे ज़्यादा यूज होते हैं, इसको भी कम यूज़ करते हैं, बट सबसे ज़्यादा ये वाले यूज होते हैं कि अगर दोनों ट्रू हो, दोनों ट्रू का मतलब है कि अगर दो वैल्यू आ रही कहीं से, ठीक है, और वो दोनों ट्रू हो रही है। जैसे अब ये वाला छोटा सा code है और इसको रन करते हैं हम। अभी मैं code खुद से इसलिए नहीं लिख पा रहा हूँ क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग जाएगा, और फिर बहुत टाइम लगने का मतलब वीडियो और लेंथी हो जाएगी। ये छोटे छोटे code है, आप एक्सपेरिमेंट करो और code कमेंट्स में लिखो, फिर उनका अगली वीडियो के अंदर हम एक्सप्लेनेशन करेंगे। ये दो वैल्यू है बूलियन टाइप, ठीक है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है। अब देखो अलग अलग ऑपरेटर क्या क्या काम करते हैं। आपको बस ऑपरेटर पता होने चाहिए कि वो ऑपरेटर काम कैसे करते हैं। अगर दो वैल्यू ट्रू है तो क्या होने वाली है, दो वैल्यू फॉल्स है तो क्या होने वाली है। अब देखो यहाँ पर दो वैल्यू क्या है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है। तब हमने क्या करना है, इस रिजल्ट के अंदर क्या आना चाहिए, क्योंकि ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है। एंड ऑपरेटर का काम क्या होता है, जब दोनों ट्रू होगी तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, ट्रू आएगी एंड ऑपरेटर का। ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि एंड ऑपरेटर का रिजल्ट कब ट्रू होता है या कब उसका रिजल्ट फॉल्स होता है। तो ट्रू कब होगा, जब हमारे पास दोनों वैल्यू क्या होगी, ट्रू होगी, और फॉल्स कब होगा, जब दोनों में से कोई भी एक वैल्यू हमारे पास या ये या ये फॉल्स हो जाए, तो उसको क्या आने वाला है, तब उसमें आने वाला है हमारा फॉल्स। तो मैं अभी देखो फॉल्स भी दिखाता हूँ आपको। अभी हमारे पास तीनों वैल्यू क्या आने वाली है, दो वैल्यू ट्रू आने वाली है, एक फॉल्स आने वाली है, क्योंकि हमने लास्ट वाले में क्या लिखा हुआ है, नोट ऑपरेटर। नोट ऑपरेटर का काम क्या है, जो भी आ रही है वैल्यू उसको फॉल्स करके भेजना। ये क्या है, इसकी वैल्यू ट्रू है, इसने उसको क्या कर दिया, नोट कर दिया, रिवर्स कर दिया, फॉल्स बना दी। अब देखो मैं इसको कर देता हूँ फॉल्स। अब फॉल्स में क्या होता है, एंड ऑपरेटर काम क्या है, ये ट्रू है इसके पास और ये क्या हो गया, फॉल्स हो गया, तो इसका ओवरऑल क्या हो गया, फॉल्स हो गया। और और ऑपरेटर में क्या था भाई, या तो ये ट्रू हो या ये ट्रू हो, दोनों में से कोई भी एक ट्रू हो गया ना तो हम तो ट्रू बन जाएंगे, तो ये ट्रू बन जाएगा। इसके पास इस जावा फन, ये अभी भी ट्रू ही है, तो ये फिर से इसको फॉल्स बनाएगा, तो फॉल्स ट्रू फॉल्स आने वाला है इसका इस बार का आउटपुट। तो ये हो गया, कंपाइल किया, रन किया, फॉल्स ट्रू फॉल्स। अगर मैं इसको भी फॉल्स बना देता हूँ तब क्या होगा, तब इसकी वैल्यू अलग आ जाएगी। कैसे, यहाँ पर फॉल्स हो गया, यहाँ पर भी फॉल्स हो गया, और एंड ऑपरेटर है, मतलब दोनों में से दोनों फॉल्स है तो फॉल्स आएगा ओवरऑल। मतलब जो भी चीज़ इसमें हमें लानी है ना वो दोनों एक साथ होनी चाहिए। अगर दोनों में से एक भी नहीं आएगा तो उसका अपोजिट आएगा। मतलब अगर ये ट्रू है ये फॉल्स है तब क्या आएगा, तब ये फॉल्स आएगा। अगर ये फॉल्स है ये भी फॉल्स है तो ओवरऑल क्या आएगा, फॉल्स आएगा। अब इस केस में तो भाई इसमें दोनों ही फॉल्स हो गए तो ये क्या आएगा, ओवरऑल फॉल्स आएगा। ये क्या बन जाएगा, ट्रू बन जाएगा लास्ट वाला इस बारी, क्योंकि इसका रिवर्स करेगा। तो ऊपर के दोनों फॉल्स होगी, लास्ट वाली वैल्यू ट्रू होगी। ये होता है हमारा लॉजिक operators. तो लॉजिक ऑपरेटर में आप अलग-अलग एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, और जब इसको अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करोगे तब आपको ये और अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा। अब आते हैं हमारा असाइनमेंट। हाँ, अब तक जितने भी हमने ऑपरेटर यूज़ किए उनमें हमें दो वैल्यू या दो डेटा चाहिए था। मतलब अगर हमें ऐड करना है तो भी हमें दो डेटा चाहिए हुए, या हमें कंपैरिजन कराना है या जैसे रिलेशन ऑपरेशन लगाना है तो भी हमें दो वैल्यू चाहिए चाहिए। लॉजिक ऑपरेटर लगाना है तब भी हमें दो वैल्यू चाहिए ही चाहिए। बट Assignment Operator के साथ ऐसा नहीं है। Assignment Operator के साथ क्या है, एक ही वैल्यू के साथ काम चल जाता है हमारा। क्या assignment operator are use to assign a value to variables. In addition in the basic assignment operator हमारा इक्वल्स टू है। Java provide the compound assignment operator which combine the operation with assign the value. Few examples ये नहीं इसके नीचे वाले, जैसे हमने ये किया हुआ असाइन किया हुआ इसको, चलो मैं इसको भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ कोड पर आकर। तो हम वैल्यू ही कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, और हर जगह वैल्यू के साथ ही आउटपुट आ रही है। तो देखो अभी अगर मैं वैल्यू यहाँ पर लगाता हूँ तब क्या आउटपुट आएगा, और हर बार वैल्यू के अलग-अलग आउटपुट आने वाली है। यहाँ पर वैल्यू क्या है, 5 है, 5 असाइन किया हुआ तो 5 इसके पास आ गया, प्रिंट हो गया। अब सेकंड वाले के अंदर क्या किया हुआ है इसने, इस ऑपरेटर का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ इजी वे में। वैल्यू को हमने इसको वी, वी लिखा हुआ मैंने, वैल्यू को हमने 5 दिया हुआ है, ठीक है। और नेक्स्ट लाइन में हम इस लाइन का मीनिंग क्या होता है, v plus equals to 3 का एग्जैक्टली मीनिंग क्या होता है कि v equals to v plus 3, v यहाँ पर क्या है, वैल्यू है हमारी, तो इसको और इसको हम सेम मानते हैं। तो ये थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं ताकि इजीली कोड को इजीली लिखा जाए। V दोनों क्या है, इक्वल है, v equals to v plus 3। आप ऐसे भी लिख सकते हो, आप ऐसे भी लिख सकते हो। ऐसे लिखोगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा, ऐसे लिखोगे तो हर किसी को समझ नहीं आएगा। यहाँ पर इक्वल्स टू भी आएगा, यहाँ पर इक्वल्स टू है, तो ये एग्जैक्टली कर क्या रहा है कि v की जो वैल्यू है उसमें प्लस तीन ऐड कर रहा है बस। यहाँ पर v की वैल्यू के अंदर जो, जो भी वैल्यू की वैल्यू है, v मतलब वैल्यू है 2 है, अ, 5 है, उसमें क्या कर रहा है, माइनस टू कर रहा है। इसमें क्या कर रहा है, v equals to v minus two. जो नेक्स्ट वाली है उसमें कर रहा है v मल्टीप्लाई बाय 4, उससे अगले वाली है। तो आप इसको भी यूज कर सकते हो, क्योंकि अब तक जो हमने किया था उसमें हम दो वैल्यू को यूज करें तो इस तरह लिख रहे थे, बट हम एक वैल्यू के साथ ऐसे लिख सकते हैं उसको कि v जो भी उसकी खुद की वैल्यू है उसमें हम क्या करना चाह रहे हैं, भाई प्लस फाइव कर दे वो इक्वल्स टू के बाद। मतलब इसका सिंटेक्स कुछ ऐसा होता है कि जिस भी वैल्यू के अंदर हमें, अ, ऐड कराना है वो वैल्यू लिखो पहले, फिर जो भी हमें ऑपरेटर लगाना है प्लस माइनस या जो भी हमें करना है वो यहाँ पर लिखेंगे। फिर इसके बाद आता है हमारा इक्वल्स टू, फिर इसके बाद हमारी वैल्यू आती है जो भी हमें ऐड करनी है, 5 4 या जो भी हमें ऐड करना है वो यहाँ पर लिखते हैं, और उसके बाद वो वाली वैल्यू इन लास्ट इसके अंदर ऐड हो जाती है या सब्ट्रैक्ट हो जाती है। अब देखो अगर मैं इसका आउटपुट करेंगे तो जो आउटपुट लिखी हुई कमेंट में वही आज एग्जैक्ट आने वाली है, हर जगह वैल्यू अलग-अलग आने वाली है। और इसमें फॉल्स क्यों आ रहा है, रिमाइंडर कितना आने वाला है इसका। अच्छा अभी वैल्यू चेंज भी हो चुकी है, वैल्यू 5 थी, ठीक है, यहाँ पर 5 थी ना वैल्यू, फिर उसके बाद 5 प्लस 3 किया, यहाँ पर हो चुकी 8, 8 में से माइनस टू किया तब कितना हो गया 6, 6 इंटू ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा सिक्सटी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को डिवाइड किया कितने से हमने 3 से, तब बच का कितना 8। अब हम 8 डिवाइड बाय 5 कर रहे हैं तो रिमाइंडर कितना बचने वाला हमारा, 3 रिमाइंडर बचने वाला है। तो ये अलग-अलग वैल्यू आएगी। और ये हमारा क्या था, इसको हम बोलते हैं Assignment ऑपरेटर। तो ये हमने चार operators थे जो हमने आज कवर किए हैं, रिलेशन, लॉजिक, असाइनमेंट। आप इन सब चीज़ को अलग अलग तरीके से एक्सपेरिमेंट करो, इनके क्वेश्चंस देखो गूगल पर से, उनको करो, उनमें आपको डाउट लगता है तब कमेंट करो, हम उन क्वेश्चन को भी नेक्स्ट वीडियो के अंदर सॉल्व करेंगे। तो आज के ये क्वेश्चन है, आज आपने करना है। मैं इन क्वेश्चन को भी आज ऐड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मैं कल वाले भी भूल गया था। Calculate the area of rectangle, length और ब्रेथ दी हुई है, तो एरिया निकालना है और सारे operators यूज करने हैं। गिवन नंबर को चेक करना है कि क्या वो ऑड या इवन है, रिलेशन ऑपरेटर और लॉजिक ऑपरेटर का यूज करके। कैलकुलेटर बनाना है जिसमें चार परफॉर्मेंस करने हैं इनपुट बेस पर, तो हमें इनपुट भी लेनी है। तो ये क्वेश्चंस आपने करने हैं। और आज अपना डे थ्री था, डे थ्री अपना कंप्लीट।